आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार सिबी आई की स्पेशल कोट के जज इसके शशी ने यह फैसला सुनाया है लालू के वकील ने बताया कि आगे बेल के लिए अरजी दी जाएगी लेकिन बेल नहीं मिलने तक लालू को जेल में ही रहना पड़ेगा डोरेंडा कोशवगार का मामला चारा घोटाले का सबसे बड़ा मामला था चारा घोटाले में लालु यादव को मुख्य साजिश करता बताया गया था CBI की तरफ से कहा गया था कि लालु यादव जो वित्व मंतरी मुख्य मंतरी थे तो उनकी नाख के नीचे ये सब कुछ हुआ यानी ये सब उनकी जानकारी में था तो मुक्या आरो पी बताया गया था जिसमें 15 फर्वरी को उन्हें दोशी करार दिया गया और आज उन्हें सजा सुनाई गई है सजा 5 साल की सुनाई गई है साथ ही 60 लाख रुपे का जुर्माना भी लगाया गया है हलाकि उनकी खराब तवित का हवाला भी दिया गया है और बेल की बात भी कही गई है कि बेल नहीं मिलने तक लालू अब जेल में ही रहेंगे और बेल के लिए अर्जी भी दी जाएगी आपको बता दे कि ये सबसे बड़े घोटालों में से एक माना जाता है 5 साल की सजा 60 लाक रुपए का जुर्माना लगाया गया है CBI की स्पेशल कोड के जजज S के शेशी ने ये फैसला सुनाया है वर्चुली आज ये सुनवाई हुई और उसके बाद ये बड़ा फैसला लिया गया है लालू के वकील ने बताया है कि बेल के लिए अर्जी दी जाएगी लेकिन बेल नहीं मिलने तक लालू को जेल में ही रहना पड़ेगा डोरंडा कोशगार का मामला चारा घोटाले का सबसे बड़ा मामला था चारा घोटाले में लालू यादफ को मुख्या साजश करता बनाया गया था सी बी आई की तरसे कहा गया था कि लालू यादफ जब वित मंतरी मुख्या मंतरी थे तो उनके नाक के नीचे यह सब हुआ यानी यह सब कुछ जानते थे नकी जानकारी में था और इसलिए इन्हें मुक्या आरोपी बताया गया है। काफी लंबे समय से ये मामला चल रहा था, कोट में चल रहा था और अब इस पे सुनाई दे गई, आज सजा सुनाई गई है और ये एक बड़ा मामला इसलिए भी था क्योंकि काफी चर्चा भे रहा था लालू जब एक बड़े पद पे थे, तब ये बड़ा घोटाला हुआ और इस तरह के घोटाले में उनका नाम सीधे तोर पर सामने आया। आज सजा सुना दी गई है। अब तक अपनी जान गवादी है और अब तक जो जिन्दा लोग बचे वे हैं उनकी टोटल संख्या जो है वो 38 जिसमें आज सीबी आई कोट में पूरे मामले पर सुनवाई हो रही थी क्योंकि इसके पहले भी लालू यादों को चारा गोटाले से जुड़े हुए चार माम पूरे में जमानत मिली ते और उसके बाद वो जेन से बाहर आये थे लेकिन आज सीबी आई कोट में जो डॉरंड़ो की कोशागार है वाहाज जो डॉरंड़ो कोशागार में यह जो चारा गोटाला हुआ था उस चारे गोटाले की उसमें ताफ पर पर आरोपी बनाए गये अभी कुछ दिनों पहले ही उन्हें पूरे मामले में दोशी करार दिया गया था और सजा के रूप में अगर देखा जाए तो उन्हें पांच साल की सजा सुनाई गयी है और साट लास आका जो जुर्माना है वो दिया बताया गया है आहम बात यह है कि मुख्यमंतरी और वि चारे गोटाले की बज़े से ही गई थी और उसके बात से ही कभी भी और अर्जेडी विहार में अपनी सरकार बना लिजाएगी लेकिन जो समिक्रण वने और जब नतीज़े आया तो नतीज़ें पर पिर भीजेपी और जो उनका घडबंदन था उनके साथ जाता हुआ पिए जिसमें बात साल की तजा और साट लाख रुपर जुर्माना है दूसरी एहम चीज यहां पर शिखा यह भी है कि जब लालुयादों को इस तो दौरान उनके जो वकील है उन्होंने लालुयादों की बीमारीं का भी हवाला दिया पताए गया कि करीब सोला से जादा ऐसी प्रमुक बिमारिया है जिससे लालु यादव लबने समय से गरसिस चल रहे हैं और उन बिमारियों का हवाला देते हुए यह कहा गया कि कुछ उनकी जो सजा है उसमें गुंजाइश करी जाए लेकिन आस्टी बियाई की कोर्ट ने जब सजा सुनाई तो उसमें किसी प्रकार् हमारा जुसम्विधान है उसके तहत सब बराबर अगर उधारण की तरीके से देखा जाए तो किता सही है देखें इसके पहले भी अगर हम बताएं तो हाई कोट से लालु यादों को जमानत मिली थी और उस दौरान भी उन्हें बिमारियों का हवाला देना पड़ा था तब इतना था खानाू अलाज वाड लगा भी इसके हाए कोट ल। सब्सक्राइब करेंगे लेकिन जब तक बेल नहीं मिलती है तब तक लालु यादों को जेल में ही रहना पड़ेगा जो की एक बड़ी समस्या और बड़ा सवाल खड़ा करता है करें जब लालु यादों डेल से बाहर आये उसके बाद पर से वोट में उनकी सुनवाई हुई चारा गोटाले को लेकर पहले उन्हें रोशी करार दिया गया और उनके बाद आज उन्हें सजा सुनाई गई जी बिल्कुल बहुत बहुत शुक्रिया मैसे जुड़ने के लिए तमाम जानकारी के लिए इस खबर पर मैसे समधाता नेतिम कुमार जुड़े थे तो सीधे तोर पर सजा सुना दी गई है लेकिन अभी भी परीजनों का और वकीलों का ये कहना है कि बेल के लिए वो देश विधान सभा चुनाव 2022 को लेकर एक तरफ राजनीतिक माहौल गरमाया हुआ है इसी कड़ी में सोमवार को बांदा में केंद्रे मंत्री अनुरा ठाकुर चुनाव प्रचार करने पहुँचे जहां उन्होंने मीडिया से बाचीत में दावा कि इस चुनाव में सपा को सो सीठे भी नहीं मिलेगी उन्होंने कहा इस बार की लहर बताती है कि मुंदेल खंड में कमल ही खिलने वाला है अखिलेश जी साथ चर्डों के बाद भी सो सीठे पार नहीं कर पाएंगे और दस मार्च को उनका बयान होगा कि इवियम बेवफा है इससे पहले केंद्रे मंत स्रीय नुराक ठाकूर ने भाश्पा प्रत्याशी प्रिकाश दिवेदी के पक्ष में रोडशो कर वोट की अपील की थी तो इस बार फिर बड़ा बयान सामने आया नुराक ठाकूर का और जिस तरह से हर बार चुनाओं के बाद विपक्ष आरोप लगाता है इवियम के सवाल उठते रहते हैं और एक बार फिर इस बार खुद बीजेपी की तरफ से अनुराक ठाकूर ने ये बात कही है कि सौ सीटे भी नहीं जीत पाएंगे सातों चर्णों के चुनाओं के बाद भी और अखिलेश का बयान दसमार्च को होगा कि इवियम बेवफा है यानि पक्षि मुद्दा बनाता है इवियम को इवियम का एक बार फिर नाम बीच माया चुनाओं के बीच और इवियम को बेवफा बताएंगे अखिलेश अनुराक ठाकूर का ये जो बयान आया किस तरह देखते हैं बिलकुँ शिखा जिस तरीके से औरुस्थि चुनाओ का दौर शुरू है और ऐसे हमें आरोब फिर्टि ईवियारोब का दौर लगताटार जारी है और जिस तरीके से पग्धान मुद्दी नने-मोदी हो या ग्हामि मुद्दी आमी पिशा हो या मुद्दी योगी आधित लगतार अकलेश यादव पर हमलावर होते नजर आते हैं उसी फैरिस्ट में अनुराग ठाकूर का भी नाम भूता नजर आ गया है और जिस तरीके से आज अनुराग ठाकूर बांदा सदर पहुचे थे बाटवा पृत्याशी की रैली में शामिल होने वही उन्होंने समाजव दस मार्ज को जिस दिन मदगड़ना होनी और अकलेश यादव एविएम को बहाना बना कर अकलेश यादव का ये कहना होगा कि एविएम बेवपा है और एविएम में च्छेडगानी की गई इस तरह का बैयान अनुराग ठाकूर ने दिया है और इससे पहले भी अनुराग करहल से भी नहीं जीत पाएंगे तो क्या अखिलेश को करहल से हराना आसान होगा बिल्कुल शिखा जिस तरीके से बहुत बड़ी बात अनुराग थाकुर ने कही है कि करहल सीट से भी अखिलेश आदफ चुनाव नहीं जीत पाएंगे इसी बीच अभी जीत पहले एस्पी बघ्एल का भी महां से बयान आया उन्हेने बहुत बड़ी बात की है का अकलेश आदफ ब्रोजबाद हो चाहे वह करनोज हो कर हल हो मैंठपुरी हो या इतावा की जो सीटे हैं ये जो इलाका है ये हमेशा से ही सवाजबाटी पार्टी का गल कहा है तो इतना आसान नहीं होगा क्योंकि अभी बीते दिनों की बात करें तो मुलाइम सिंग यादा हों चाहिए शिपाल यादा हों वो खुद करहल पहुचे थे और अखलेश आदफ के लिए खा बारती जन्ता पार्टी के जो नेता है वो लगतार ये दावे करते आ रहे हैं कि करहल सीट से भी अखलेश आदफ का जितना काफी मुश्किल हो सकता है जो बिलकुल बहुत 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 शुक्रिया माईसे जुड़ने के लिए तुमाम जानकारी के लिए इस खबर पर माईसे समधात अफजर खान जुड़े थे तो दस मार्च को ईवियम में वफा है कहेंगे अखलेश इस तरह का बयान सामने आया अनुराक ठाकुर की तरफ यहां रुकेंगे एक छोटी सब्रेक के लिए जल्द हाजिर होंगे आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार